बहन बनी शौतन। राखी अपने ससुराल में बहुत खुश थी। उसका सांवला रंग उसकी सुंदरता को घटा तो नहीं रहा था, बल्कि चार चांद लगाता था। लंबी नाक की ओर से आंखें मनु भाई मर्गनैनी सी। उसके दो बच्चे, एक बेटा एक बेटी थी। सब कुछ था उसके पास। सास ससुर, सास ससुर कम माता पिता थे। उसकी इच्छाओं का ध्यान रखते थे, उसे हमेशा सम्मान की दृष्टि से देखते थे, उसकी भावनाओं का ख्याल रखते थे। पति भी उससे बहुत खुश था। कभी कभी वह अपने मायके जाती, कुछ दिन रहती और फिर आ जाती। पति भी साथ में जाता। वह फूली नहीं समाती। पति हमेशा उसके साथ उसके अपने घर मायके जाता था। राखी की एक बहन सोनाक्षी, जो उम्र में उससे दस साल छोटी थी, बहुत खूबसूरत थी और दिखने में बहुत अच्छी थी। फिर भी जहाँ जाती महफिल लूट लेती। वह गजब की सुंदर थी, लंबी थी। अपनी दीदी को बहुत प्यार करती थी। दीदी के बच्चों को उसने ही तो संभाला था, क्योंकि दोनों बच्चों में एक साल का अंतर था। एक अच्छी मौसी, एक अच्छी बहन का फर्ज अदा कर रही थी सोनाक्षी। अब बड़ी हो गई, उसकी खुद की शादी की बात घर में होने लगी तो वह हमेशा शादी को मना कर देती। मैं शादी नहीं करूँगी, अपने माता पिता से बोलती थी कि मैं आपको कौन देखेगा, दीदी तो चली गई, आपके कोई लड़का है नहीं, मैं ही आपका बेटा हूँ, मैं ही बेटी हूँ, मैं आप दोनों को छोड़कर कहीं नहीं जाने वाली, मैं हमेशा आपके पास रहूँगी। सोनाक्षी के पिता बहुत बीमार हो गए। राखी एक महीने के लिए रही थी, पर पिता की स्थिति में कोई सुधार नहीं आया। वह अपने ससुराल चली गई क्योंकि बच्चों के स्कूल खुल गए थे, लेकिन उसका पति गौरव वहीं रुक गया, यह बोलकर कि पापा को कोई ज़रूरी काम लगेगा तो मैं कर दूंगा। राखी भी निश्चिंत होकर अपने ससुराल वापस लौट गई। शायद ही उसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी भूल साबित होने वाली थी। इधर सोनाक्षी अपने पिता की सेवा में दिन रात एक किए हुए थी। ना वो दिन देखती ना रात, अपने पिता को बचा न सकी। पिता सब कुछ छोड़कर परमात्मा के पास चले गए। गौरव भी कुछ दिन बाद चला गया क्योंकि वह सरकारी नौकरी में था और छुट्टी उसकी ख़त्म हो गई थी। गौरव अपनी नौकरी पर तो चला गया, पर अपना दिल, अपना चैन सब कुछ सोनाक्षी के पास रख गया। सोनाक्षी का भी यही हाल था। वह भी बेचैनी का अनुभव करती, गौरव को बहुत याद करती, गौरव से मिलने अपनी दीदी के घर चली जाती। राखी ने सपने में भी नहीं सोचा होगा कि उसके घर में उसके विरुद्ध क्या चल रहा था। राखी की जवानी धीरे धीरे ढल रही थी और सोनाक्षी की जवानी धीरे धीरे परवान चढ़ रही थी। मर्द का क्या है, वह तो हमेशा वही चीज़ों के पीछे दौड़ता है जो उसे अच्छा लगता है। गौरव को पता था कि वह गलत कर रहा था, सोनाक्षी को भी पता था, लेकिन उनका प्रेम रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था। सोनाक्षी अपनी दीदी के घर से जब वापस आती तो गौरव उसे छोड़ने आता।
और यह आने जाने का सिलसिला छह महीने तक लगातार चलता रहा। राखी ने कभी ध्यान नहीं दिया कि उसे दस, उससे दस साल छोटी बहन उसके ही संसार को उजाड़ रही है। तो अपने बच्चों में और अपने सास ससुर में व्यस्त रहती। एक बार राखी को शक भी हुआ, लेकिन यह सोचकर अपने आप को सांत्वना देने लगी कि उसकी बहन तो उससे दस साल छोटी है। एक माँ की तरह उसने सोनाक्षी की परवरिश की थी। यह हो नहीं सकता कि कोई बच्चा अपनी माँ को धोखा दे। पर राखी गलत थी, उसे पता ही नहीं था कि उसकी बहन ही उसकी सौतन बनने वाली थी। राखी की माँ को भी शक हो गया था। उसने सोनाक्षी को समझाया भी था कि अपनी ही बहन के घर को मत तोड़, डायन भी अपने घर को छोड़ देती है, तू तो डायन से भी गई गुजरी है। सोनाक्षी कहाँ सुनने वाली थी, वह तो अपने ही विचारों में खोई रहती और वही करती जो करना चाहती। सोनाक्षी की माँ ने कभी अपनी बेटी को नहीं बताया कि सोनाक्षी क्या कर रही है। शायद बता देती तो कुछ बच जाता। गौरव हर बात की तरह इस बार भी सोनाक्षी को छोड़ने के लिए, लेकिन वह अपनी ससुराल नहीं आया। गौरव और सोनाक्षी कहीं दूर चले गए। राखी के साथ ससुर को जब पता चला तो उन्होंने गौरव से सारे रिश्ते नाते तोड़ दिए। उन्होंने सारी संपत्ति अपनी बहू राखी के नाम कर दी और सख्त हिदायत दिया कि बेटा कभी भी अपने पति को माफ़ नहीं करना, चाहे ज़िंदगी में किसी भी उम्र में वह तुम्हारे पास वापस आए। क्या किया जा सकता था? समाज में जो बेइज्जती हुई वह अलग, अपनी ही बहन सौतन बन गई, यह तो समझ से परे था। कहाँ गलती हो गई? हमेशा सोचते, क्या मैं अपने पति को खुश नहीं रख पाई या मेरा सांवला रंग उसे पसंद नहीं आया। कितनी ही बातें उसके मन में चलती रहती। उसकी माँ अब क्या करती, वह तो और शर्मिंदा थी। अपनी एक बेटी ने दूसरी बेटी के घर को तबाह कर दिया, नष्ट कर दिया। कम से कम गौरव को तो यह समझना चाहिए था कि उसके दो बच्चे थे। अब उन बच्चों का क्या होगा? जिसके पिता ही ऐसे हैं, उनके बच्चे कैसे होंगे? उनकी शादी कहाँ हुई होगी, किससे होगी? काश गौरव ने कुछ सोचा होता। दोनों ही परिवारों ने गौरव से और सोनाक्षी से अपने सारे रिश्ते तोड़ डाले।